आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि डीयू एडमिशन जैसा कि आपको पता होगा दोस्तों चल रहे हैं और NCWEB की फर्स्ट कट ऑफ आ चुकी है। जो नॉन कॉलेज होता है उसकी फर्स्ट कट ऑफ आ चुकी है, ठीक है। जो नॉन कॉलेजिएट आपका ये जो कॉलेजेस होते हैं इसमें जो NCWEB जैसा कि आपको पता होगा लड़कियों के लिए होता है नॉन कॉलेज, इसकी फर्स्ट कट ऑफ आ चुकी है। और ये फर्स्ट कट ऑफ कितनी गई है, बहुत सारे लोग जो थे परेशान थे क्योंकि इतनी जल्दी मिलती नहीं है और कट ऑफ मतलब ढूंढने में प्रॉब्लम्स होती है। तो हमने आपके लिए सीधी कट ऑफ लिस्ट आपके सामने मैं दिखाने वाला हूँ, तो आप वीडियो से जुड़े रहना। और अगर आपका कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, यूज़र नेम आपके सामने है और डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोफाइल का लिंक भी मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला आपको जो एक मतलब में पेज है आपके सामने होगा, ये डीयू की जो ये NCWEB की फर्स्ट कट ऑफ है, ठीक है। और इसमें आपको बताना चाहूँगा कि ये जो एडमिशन होगा फर्स्ट कट ऑफ का डीयू NCWEB का, जो नॉन कॉलेज का, वो 26, 27 और 28 अक्टूबर तक चलेगा। और इसमें आपको सुबह 10 बजे से लेके और शाम 5 बजे से बीच में, इसके बीच में ही आपको ये एडमिशन अपना लेना है, आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो आपको मैंने डेट्स बता दी हैं कब तक इसका एडमिशन होगा फर्स्ट कट ऑफ का, 26, 27 और 28। अब मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जो नॉन से करवाते हैं, ठीक है। NCWEB के अंदर कौन-कौन से कॉलेजेस आते हैं ये जानना बहुत ज़रूरी है। एक है aditi mahavidalya और Bhagini Nivedita college, Aryabhatta college, Bharati college और कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़ और Deendayal Upadhyay college, doctor Bhimrao Ambedkar college है और जेडीएम कॉलेज है, जीसस एंड मैरी कॉलेज है, कालिंदी कॉलेज है, Keshav Mahavidyalaya, Laxmibai college, Maharaja Agrasen college, Maitreyi college, Mata Sundari college, Motilal Nehru college, PGDAV college है, राजधानी कॉलेज है, रामानुजन कॉलेज है, सत्यवती कॉलेज है और SGGSC of commerce college है और एसपीएम कॉलेज है, श्री अरबिंदो कॉलेज है, विवेकानंद कॉलेज है, हंसराज कॉलेज है और मिरांडा हाउस कॉलेज है। तो कॉलेजेस के नाम आपको मैंने बता दिए हैं। इन सब में आप नॉन कॉलेज से आप मतलब आप कर सकते हो, अपना NCWEB से आप अपनी ग्रेजुएशन कर सकते हो। और इसमें NCWEB में जो है BA PROGRAMME मिलता है आपको, ठीक है। जो कोर्स मिलेगा वो BA PROGRAMME होगा। आपको कॉम्बिनेशन बहुत सारे मिल जाएंगे जो आपका इंटरेस्ट हो जिसमें आप उसमें कर सकते हो। तो कॉम्बिनेशन आपको एक बार मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि BA PROGRAMME के अंदर इकोनॉमिक्स प्लस पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन है, हिस्ट्री पॉल साइंस का कॉम्बिनेशन है और इकोनॉमिक्स संस्कृत का कॉम्बिनेशन मिल जाएगा आपको यहाँ पे नॉन में, और हिस्ट्री प्लस संस्कृत का मिल जाएगा, पॉलिटिकल साइंस प्लस संस्कृत का मिल जाएगा and economics plus office management and secretarial practice का मिल जाएगा, history plus office management and secretarial practice का मिल जाएगा। और आपको यहाँ पे office management and secretarial practice के साथ पॉलिटिकल साइंस आपको मिल जाएगा सब्जेक्ट में, और इकोनॉमिक्स प्लस पंजाबी है, हिस्ट्री प्लस पंजाबी है, पॉलिटिकल साइंस प्लस पंजाबी है, एंड आप देखेंगे इकोनॉमिक्स प्लस मैथमेटिक्स है। तो ये कोर्सेज हैं जो मतलब ये BA PROGRAMME के अंदर जो है यहाँ पे NCWEB करवाता है, कॉम्बिनेशंस आपको मैंने बताए यहाँ पे। और अब आपको कॉम्बिनेशन अगर पता चल गए हैं तो अब आपको अपनी कैटेगरी देखनी है। आप जनरल से हो, ओबीसी से हो, एससी से हो, एसटी, पीडब्ल्यूडी या ईडब्ल्यूएस, ये आपकी कैटेगरीज होती हैं। तो जैसा हम रेगुलर कॉलेज की कट ऑफ देखते हैं सेम उसी तरीके से आपको इसकी भी कट ऑफ देखनी है। आपको अपनी अपनी परसेंटेज देखनी है पहले। अगर आपकी परसेंटेज कट ऑफ से कम है तो आपका एडमिशन नहीं होगा, अभी आपको वेट करना होगा। अगर आपकी परसेंटेज कट ऑफ के बराबर है या कट ऑफ से ज़्यादा है तो आपका एडमिशन हो जाएगा जिस भी कॉलेज में आप एडमिशन चाहते हैं, चाहे वो कॉलेज आपके घर से नज़दीक हो चाहे दूर हो। अगर आप एलिजिबल हो तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हो। और अब आपको परसेंटेज देखनी है। अगर आप जनरल से हो, आपको aditi mahavidalya में एडमिशन लेना है BA PROGRAMME के अंदर, ठीक है, तो आपको 76% चाहिए यहाँ पे इकोनॉमिक्स प्लस हिस्ट्री के कॉम्बिनेशन के लिए। इसी तरीके से आपको अपनी परसेंटेज देखनी है, कॉलेज का नाम देखना है, अपनी कैटेगरी देखनी है और आपको अपना कॉम्बिनेशन देखना है। जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपको अच्छा लगे आप यहाँ से चुन लेना और फिर जाके आप उसके लिए अप्लाई कर देना। और आप इस पेज की जो है स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हो, चाहे आप इसको वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हो सारा कुछ जो भी है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपकी ये फर्स्ट कट ऑफ है और आप इसको देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो हिस्ट्री प्लस संस्कृत का ये कॉम्बिनेशन नहीं होगा जहाँ पे, जैसे aditi mahavidalya, भगिनी निवेदिता कॉलेज, आर्यभट्टा कॉलेज, इनके अंदर ये नहीं था, ठीक है। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा कॉम्बिनेशन वो कॉलेज करवाता है या नहीं करवाता। तो ये वाला history plus pol science, history plus Sanskrit का जो कॉम्बिनेशन है ये आपका भारती कॉलेज के अंदर है। तो इसमें आप अपनी जो कैटेगरी वाइज अपनी परसेंटेज आप देख लेना और वीडियो को आप पॉज कर सकते हो और इसकी स्क्रीनशॉट आप इसका स्क्रीनशॉट लेके एक एक कट ऑफ को अच्छे से आप देख सकते हो। कट ऑफ के अंदर जितनी भी परसेंटेज दी गई है आप इसको आराम से देख सकते हो। और आपको आने वाली जितनी भी जानकारियां हैं मैं आपको इसी चैनल पे दूंगा। आपको इवन मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे आपका सिलेबस होने वाला है आगे का जब आप इसमें एडमिशन ले लोगे अपनी ग्रेजुएशन के अंदर, और सिलेबस के साथ साथ कैसे आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो अपनी ग्रेजुएशन में, और जितना भी आपका होता है, जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी मैं ग्रेजुएशन से जुड़ी हुई आपको इस चैनल पर देता रहूँगा। तो आपको क्या करना है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो आपको आगे दिखाता हूँ मैं, कट ऑफ ये है कि इसमें जो पेज नंबर थ्री है इसका, आप इसमें देखोगे कि और भी कोर्सेज के अंदर जो जो कॉम्बिनेशन है वो लिखे हुए हैं BA PROGRAMME के, तो आप इसको भी ज़रूर देख सकते हैं अगर आपका इंटरेस्ट इसके अंदर है। और चीज़, एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कि रेगुलर के अंदर जो हाई रैंक का कॉलेज होता है उसकी कट ऑफ हाई जाती है, वैसे ही इसमें NCWEB में भी होता है। जो हाई रैंक के कॉलेजेस होते हैं जैसे मिरांडा हाउस कॉलेज है, इसकी कट ऑफ 88% गई है, ठीक है, BA programme economics plus pol science की। और वहीं अगर आप देखोगे aditi mahavidalya जो कि रैंक में कम कॉलेज है, इसकी कट ऑफ 76 गई है। तो ये कट ऑफ का डिफरेंस NCWEB में भी देखने को मिलेगा आपको अगर कॉलेज की वैल्यू ज़्यादा है। तो ये था।
मतलब आपको इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है, कैसे कट ऑफ देखनी है ये भी मैंने आपको बता दिया है। आपका अगर कोई डाउट हो तो आप मुझे Instagram पे ज़रूर फॉलो करें, आपकी मैं हर समस्या का वहाँ पर हल दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो, और कमेंट बॉक्स में भी आप अपना डाउट बता सकते हैं और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।